दोस्तों, अगर आपने gulli bulli evil nun और मिस्टर मीट का पार्ट वन अभी तक नहीं देखा है तो पहले आप उसे देख लें, नहीं तो ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगी। पिछले वीडियो में हमने देखा कि gulli bulli ने शॉन के लिए एक नई गाड़ी खरीदी होती है, लेकिन तभी gulli bulli के पास एक टिंकू नाम का लड़का हेल्प मांगने के लिए आता है। टिंकू उन्हें बताता है कि उसके गांव में कुछ मॉन्स्टर्स लोगों को मार रहे हैं और तभी वहां बाबा भी आ जाते हैं। बाबा इन सबके साथ में उस गाँव में आ जाते हैं और वहां दो मॉन्स्टर्स को देख लेते हैं। बाबा एक मॉन्स्टर को हरा देते हैं। तभी वहां रॉड आ जाता है और वो दूसरे वाले मॉन्स्टर को फ्रीज कर देता है और इन्हें एक मॉन्स्टर से पता चलता है कि इन सबके पीछे मिस्टर मीट और इविल नन का हाथ है। तभी गांव का एक आदमी चिंटू से कहता है कि चिंटू के भाई को भी मॉन्स्टर उठा कर ले गए हैं और फिर ये लोग इविल नन और मिस्टर मीट के ठिकाने पर आ जाते हैं और वहां पहुंचते ही इविल नन बाबा और रॉड को अपने जादुई बॉटल के अंदर कैद कर लेती है। चलिए अब आगे की स्टोरी देखते हैं। रॉड कहता है, बाबा हम अचानक से यहाँ पर कैसे आ गए? लगता है हम बॉटल के अंदर आ गए हैं रॉड। तभी बाबा और रॉड इविल नन को देख लेते हैं।
कैसे हो रॉड और बाबा,
मजा आ रहा है ना इस बॉटल के अंदर आकर? रॉड कहता है, बाबा ये तो इविल नन है, इसने हमें बॉटल के अंदर कैसे डाल दिया? और इधर मिस्टर मीट और वो दोनों मॉन्स्टर्स gulli bulli शॉन और चिंटू को पकड़ लेते हैं। बुल्ली कहता है, छोड़ दो हमें मिस्टर मीट और इविल नन, तुम ये बहुत गलत कर रहे हो। मिस्टर मीट कहता है, <laughs> अब हम तुम्हें भी मार डालेंगे। मिस्टर मीट और ये मॉन्स्टर्स इन लोगों को लेकर जाने लगते हैं और इधर इविल नन बाबा और रॉड को लेकर एक दीवार की विंडो पर रख देती है। बाबा कहते हैं, तुम हमें ज्यादा देर तक यहाँ कैद नहीं रख सकती इविल नन, जब तक मैं तुम्हें ना निकालूं तब तक तुम लोग इसी बॉटल के अंदर रहोगे, क्योंकि यहाँ तो तुम लोगों की शक्तियां भी नहीं काम आने वाली। <laughs> और ऐसा कहकर इविल नन वहां से नीचे कूद जाती है। और इधर मिस्टर मीट और मॉन्स्टर्स एक पोर्टल के अंदर चले जाते हैं और तभी उनके पीछे पीछे इविल नन भी उस पोर्टल के अंदर कूद जाती है और ये लोग एक नई जगह पर आ जाते हैं। मिस्टर मीट और इविल नन ने gulli bulli शॉन और टिंकू को बाकी के गांव वालों के साथ रख दिया है और वहां पर एक बहुत बड़ा लावा का पूल बना होता है और वहां कुछ लावा मॉन्स्टर्स भी खड़े होते हैं। तभी टिंकू अपने भाई को देख लेता है। टिंकू कहता है, अरे भैया आप जिंदा हो। टिंकू तुम भी आ गए क्या यहाँ पर? तुम्हें इन्होंने कैसे पकड़ लिया? तुम तो बाहर गए हुए थे। गुल्ली कहता है, अभी तो यहाँ से कैसे बचना है वो सोचो भाई लोग। नहीं बच सकते हैं हम, यहाँ इतने सारे मॉन्स्टर्स हैं, अब सीधे हम ऊपर ही जाने वाले हैं। <laughs> तो हमारे पास इतने लोग हैं, इतने लोग तो काफी होंगे इविल नन, है ना?
बिल्कुल काफी हैं।
अब सुनो तुम लोग, हम तुम्हारे साथ एक गेम खेलने वाले हैं। इस लावा के पूल को देखो, इसके बीच में तुम्हें कुछ तैरते हुए ब्लॉक्स मिलेंगे, तुम्हें उन पर कूद कूद कर इस पूल को पार करना है। इविल नन कहती है,
जो भी इस लावा के पूल को पार कर लेगा उसे हम जाने देंगे, लेकिन वो भी अगर हमारा मन हुआ तो। <laughs>
और तुम्हें इस खेल को खेलना ही होगा, नहीं तो तुम्हें हम ऐसे ही मार देंगे।
तभी उस पूल के अंदर से कई सारे ब्लॉक्स बाहर निकलते हैं और ऊपर तैरने लगते हैं। और तभी एक मॉन्स्टर आता है इनको डेमो दिखाने के लिए। और वो मॉन्स्टर उस लावा के पूल को पार कर देता है। चलो अब एक एक करके आओ। और मिस्टर मीट और इविल नन पहले एक गांव वाले को लेकर आते हैं। गांव वाला कहता है, लगता है मैं पार कर लूंगा। <laughs> ये तो बहुत आसान लगता है। लेकिन तभी वो आदमी उस लावा के अंदर गिर जाता है। <laughs>
ये तो गया मिस्टर मीट।
हाँ इविल नन, मजा आ गया। <laughs> इसको बहुत आसान लग रहा था।
गुल्ली कहता है, ऐसे तो हम सभी मारे जाएंगे बुल्ली। बुल्ली कहता है, लेकिन अगर हमने इसे पार नहीं किया तो ये लोग हमें वैसे ही मार डालेंगे गुल्ली। शॉन कहता है, हाँ गुल्ली, हमें इस लावा को पार करना ही होगा।
अब इस गुल्ली नाम के लड़की की बारी है।
तो दोस्तों अब क्या होगा आगे की स्टोरी में? क्या गुल्ली इस लावा के पुल को पार कर पाएगा या फिर ये सारे लोग इस लावा के अंदर गिरकर मारे जाएंगे? ये जानने के लिए आपको देखना होगा इस कहानी का पार्ट थ्री। पार्ट थ्री देखने के लिए इस वीडियो को अभी एक लाइक कर दें और चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें, ताकि जैसे ही मैं इसका नेक्स्ट पार्ट अपलोड करूं तो आप उसको सबसे पहले देख सकें।